Welcome. चलिए आज का अपना टॉपिक है cattle feed ingredients and nutrition. चलिए आगे चलते हैं। कैटल फीड इंग्रेडिएंट्स, तो फीड इंग्रेडिएंट्स होता क्या है? ये जो होते हैं पार्ट्स ऑफ कंपोनेंट होते हैं, किसी भी फीड के पार्ट्स ऑफ कंपोनेंट होते हैं जिसमें, जिसको एनिमल फीड में या फिर फूड में कंस्टिट्यूट या फिर उसमें कॉम्बिनेशन या फिर मिक्स्ड किया जाता है, या फिर मिक्स्ड हो सकते हैं या फिर शामिल किए जा सकते हैं। ये सभी क्या कहलाते हैं? फीड इंग्रेडिएंट्स। चलिए, cattle requires proper nutrition for maintaining good health and better milk yield. जो कैटल्स होते हैं उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन की ज़रूरत होती है। वो किस लिए? मेंटेन करने के लिए अपने हेल्थ को, एक अच्छे हेल्थ के लिए और बेटर मिल्क प्रोडक्शन के लिए। Supply cattle feed ingredient as a good nutrient supplement to cattles for promoting growth and preventing disease. जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो ग्रोथ को प्रमोट करने और डिसीज़ को प्रिवेंट करने के लिए एक सही मात्रा में दिए जाते हैं, जो कि एक गुड न्यूट्रिएंट कहलाते हैं। मतलब यही है कि किसी भी कैटल्स को उसके ग्रोथ के लिए, ग्रोथ, ग्रोथ का प्रमोट करने के लिए और डिसीज़ को प्रिवेंट करने के लिए एक फीड, कैटल फीड इंग्रेडिएंट्स दिया जाता है, जो कि गुड न्यूट्रिएंट सप्लीमेंट होते हैं। Cattle feed ingredients are extensively used in cattle farms, poultry farms and animal feeding units. जो कैटल फीड इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं कैटल फार्म्स में, पोल्ट्री फार्म्स में, एनिमल फीडिंग यूनिट्स में। The ingredients include corn, wheat, soybean, rice bran and other grains. Ingredients में ये सारे इंक्लूड होते हैं, वो कौन से होते हैं? Corn, wheat, soybean, rice bran and other grains. Grains are considered as the best cattle feed as it is has high nutritional content such as protein, mineral, vitamin, carbohydrate.
ग्रेन को एक अच्छा स्रोत माना जाता है किसी भी हाई न्यूट्रिशनल के लिए, जिसमें ग्रेन्स में, उस ग्रेन्स में पाए जाते हैं प्रोटीन, मिनरल, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट और फाइबर। ये सारी चीज़ें ग्रेन्स में पाई जाती है जो कि एक, जो कि किसी भी पशु को मिलती है फ़ीड इंडियन फ़ीड इंग्रेडिएंट्स के through. Wheat is a digestible source of nutrient added to our ingredients for maintaining proper digestion process. जो वीट होते हैं वो डाइजेस्टेबल सोर्स होते हैं न्यूट्रिएंट्स के, ये डाइजेस्टेबल सोर्स होते हैं जो कि एडिट किए जाते हैं इंग्रेडिएंट्स में। किस लिए? Maintaining proper digestion process, maintain maintain करने के लिए प्रॉपर डाइजेशन प्रोसेस को वीट को मिलाया जाता है। Wheat white and yellow corn gives energy for the dairy cattle. जो वाइट और येलो कॉर्न होते हैं वो एनर्जी देते हैं डेयरी कैटल्स को। Cattle feed ingredients and nutrition कौन से हैं जो कैटल फ़ीड हैं, इंग्रेडिएंट्स हैं, कॉर्न में हैं, जो जितने भी कॉर्न वाली जो चीज़ें होंगी या फिर इंग्रेडिएंट्स होंगे वो एनर्जी इन इंग्रेडिएंट्स होंगे। इनसे हमको क्या मिलेगा या फिर पशु को एनर्जी भी प्राप्त होगा। वीट, वीट के अंतर्गत कुछ कंटेंट पाए जाते हैं, कुछ केमिक कुछ कंटेंट पाए जाते हैं जैसा सिलेनियम, विटामिन कंटेंट। सोयाबीन में प्रोटीन सोर्स, सोयाबीन है जो प्रोटीन सोर्स है आपके पूरे दाल वाली जो दाल वाले जो हैं दलिए, वो सभी चीज़ें प्रोटीन सोर्स में आएँगी। Rice bran source of carbohydrate, जो ग्रेन्स वाले जितने आपके न्यूट्रिएंट हैं या फिर आपके इंग्रेडिएंट्स हैं वो सभी आएँगे कार्बोहाइड्रेट में। ओट हल सोर्स ऑफ फाइबर, ये हल मतलब होता है छिलका, ठीक है। तो जितने भी हल होंगे, चाहे वो धान के हो चाहे किसी भी चीज़ के हों, जितने भी ग्रेन्स आपके आते हैं उसके हल होंगे सोर्स ऑफ फाइबर। हेल्प, क्या हेल्प करता है ingredients? Maintaining cattle stress free health, उसको तनावपूर्ण जो तनाव से फ्री क्या होता है, एक हेल्थ प्रोवाइड करता है। Promote high yield of milk that is rich in fat and protein, high yield of milk promote करता है, ये प्रमोट करता है हाई मिल्क ऑफ यील्ड को।
जो जिसमें क्या पाए जाते हैं, रिच फैट एंड प्रोटीन, बहुत ज़्यादा में ज़्यादा मात्रा में क्या पाए जाते हैं, प्रोटीन और रिच, प्रोटीन और फैट के रिच होते हैं। Physical development of the cattles, physical development होता है कैटल्स का। प्रिपेयर्ड अंडर हाइजीन कंडीशन, एक स्वच्छ कंडीशन में क्या होता है, ये प्रिपेयर किया जाता है। Market leading price to our customer, जो मार्केट लीडिंग प्राइस दिलाता है हमारे कस्टमर को। लाइव स्टॉक ration, तो लाइव स्टॉक ration क्या कहलाता है? A ration is the feed allowed for a given animal during a day of twenty twenty four hours. जो ट्वेंटी फोर आवर्स में हमारे एनिमल को जो दिया जाता है, जो भी दिया जाता है, फूड सप्लीमेंट या फिर आपके फूड फीड स्टफ जो भी दिए जाते हैं, वो सारे क्या कहलाएँगे, ration कहलाएँगे। The feed may be given at a time in a proportion at interval. जो फीड दिए जाएँगे एक निश्चित समय पे दिए जाएँगे या फिर एक प्रोपोर्शन पे दिए जाएँगे या फिर एक समय अंतराल पे दिए जाते हैं। ये क्या कहलाते हैं, लाइव स्टॉक ration कहलाते हैं या फिर नॉर्मली ration बोल सकते हो। टाइप्स क्या हो सकते हैं, maintenance ration, second production ration, weaning ration, balanced ration, ideal ration. तो मेंटेनेंस ration क्या होता है? ऐसे ration जो वजन वृद्धि और कमी के बिना जानवरों को जीवन को बनाए रखने के लिए दिया जाता है। फिर से सुन लीजिए, मेंटेनेंस ration क्या होता है? जो पशु के वजन वृद्धि और कमी के बिना जानवर को जीवन को बनाए रखने के लिए दिया जाता है। मतलब ये क्या है, निर्वाह आहार भी बोल सकते हैं। किसी भी जानवर को हम तभी देते हैं जब वो अनप्रोडक्टिव होते हैं, जिनसे हमें कोई प्रोडक्शन नहीं लेना रहता या फिर उनसे प्राप्त ही नहीं कर सकते हैं, तो ऐसे पशुओं को ये मेंटेनेंस ration दिया जाता है। और ये जो सही मात्रा में प्रतिदिन और सही अनुपात में दिया जाता है, जैसा कि हमने ration के डेफिनेशन में पढ़ा है। जो ये जो मेंटेनेंस ration है वो ऑप्टिमम रेट में दिया जाता है। और किसको दिया जाता है, मैंने बता ही दिया है कि जो अनप्रोडक्टिव होते हैं, जैसे कि सूखी गाय और आपके जो बूढ़े हो गए हैं उन सभी गायों को, या फिर बैल्स को, या फिर जो जिनके पैर फ्रैक्चर हों या फिर कुछ भी, जिन ऐसे गाय जो, या फिर ऐसे आपके बैल या फिर ऐसे कैटल्स बोलूँ जिनसे आप प्रोडक्शन नहीं ले सकते, वो सभी को कौन सा ration दिया जाता है, मेंटेनेंस ration दिया जाता है। Production ration, ये फार्म एनिमल को दिया जाता है उन्हें उत्पादन करने में सक्षम बनाने के लिए, ठीक है। ये फार्म एनिमल को दिया जाता है जो उन्हें उत्पादन करने में सक्षम बनाता है। किनको किनको दिया जाता है? Hatching animal, milch animal, growing, ये सभी एनिमल्स को दिया जाते हैं। जो हैचिंग एनिमल हैं, मिल्च एनिमल हैं, जो ग्रोइंग कर रहे हैं, ऐसे एनिमल हैं, इन सबको कौन सा प्रोडक्शन ration दिया जाता है, जो कि एक एट, एट टाइम में रहता है या फिर प्रोपोर्शन में रहता है या फिर इंटरवल में रहता है, एक निश्चित अनुपात में दिया जाता है। इसके बाद थर्ड है वीनिंग ration. वीनिंग ration जो क्या होता है कि वीनिंग का मतलब होता है हम किसी कैटल्स में जब किसी बछड़े को, जब किसी बछड़े को हम क्या करते हैं, दूध पिलाने से रोकने के लिए, दूध पिलाने से रोकने के लिए जो आहार दिया जाता है, जो दूध पिलाने से रोकने के लिए जो आहार दिया जाता है वही कहलाता है आपका वीनिंग ration. या फिर दूध छुड़ाने के लिए किसी भी कैटल्स को या बेबी कैटल्स को जो दिया जाता है वो क्या कहलाता है, वीनिंग ration. इसके बाद है बैलेंस्ड ration. तो बैलेंस्ड ration क्या कहलाता है, यह स्पेसिफिक पर्पस के लिए दिया जाता है। बैलेंस्ड ration है वो एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए दिया जाता है। वो स्पेसिफिक पर्पस क्या हो सकता है, ग्रोथ के लिए, मेंटेनेंस के लिए, लैक्टेशन के लिए, गेस्टेशन के लिए या फिर रिप्रोडक्शन के लिए। ये सभी अपने स्पेसिफिक पर्पस होते हैं जिसको एक निश्चित अनुपात में दिया जाता है लाइव स्टॉक को या कैटल्स को। इसके बाद है आइडियल ration. तो आइडियल ration क्या होता है? आइडियल ration क्या होता है, ये जो होता है वो राइट प्रोपोर्शन में दिया जाता है। किसी भी जानवर को या फिर किसी भी एनिमल्स को ये राइट प्रोपोर्शन में दिया जाता है, जो कि उसके बॉडी के लिए क्या होती है, जितनी ज़रूरत होती है उतने मात्रा में उनको दिया जाता है। वो भी कितने राइट प्रोपोर्शन में दिया जाता है, वो क्या कहलाते हैं, आइडियल ration. जैसे उसको, आ, उसको क्या बॉडी ग्रोथ करने के लिए जैसे देना है तो वो ग्रोथ के लिए होगा, उसके लिए राइट प्रोपोर्शन में देंगे। तो ऐसे आइडियल आइडियल ration में हम क्या करते हैं, राइट प्रोपोर्शन में हम कैटल्स को फीड इंग्रेडिएंट्स देते हैं।
अब पोल्ट्री के लिए, पोल्ट्री के लिए जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो पढ़ लेते हैं। हमने पढ़ा कैटल्स का इंग्रेडिएंट्स, अब पढ़ लेते हैं पोल्ट्री का। Feed ingredients for poultry diets are selected for the nutrient they can provide the absence of anti-nutritional and toxic factors, their palatability or effect on voluntary feed intake and their cost. तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि जब, जब किसी ये सब जो फीड इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो किसी पोल्ट्री के डाइट में तब शामिल किए जाते हैं जब क्या अब्सेंस होता है एंटी न्यूट्रिशनल और टॉक्सिक फैक्टर्स का। ठीक है, मीन्स जब ये न्यूट्रिशन की उनको ज़रूरत होती है या फिर उसके अंदर टॉक्सिक फैक्टर आने लग जाते हैं तब उनको क्या दिया जाता है, न्यूट्रिएंट दिया जाता है या फिर इंग्रेडिएंट दिया जाता है। इंग्रेडिएंट के अंतर्गत आप जानते ही हैं, मैंने बता चुका, मैं बता चुका हूँ कि इसमें सभी मात-, सभी चीज़ें होती है न्यूट्रिशन के, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, मिनरल, वसा, सभी चीज़ें होती है। तो इन सब चीज़ों की कमी से क्या होता है, कुछ कुछ रोग होते हैं, डिसीज होते हैं। तो वो सब क्या है ना हो, इस कारण क्या है इंग्रेडिएंट्स दिया जाता है, वो भी वॉलेंट्री रूप से, जो कि ऐसा इंग्रेडिएंट्स दिया जाता है जो आपके कॉस्ट को कोई इफेक्ट ना करे। The key nutrients that need to be supplied by the dietary ingredients are amino acid contained in protein, vitamin and minerals. जो की न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो क्या करते हैं, सप्लाई करने में आवश्यक होते हैं, किसके द्वारा, डाइटरी इंगे-, डाइटरी इंग्रेडिएंट्स के द्वारा। वो कौन से होते हैं, अमीनो एसिड होते हैं। अमीनो एसिड में क्या पाए जाते हैं, protein, vitamin, mineral. Contain in proteins, vitamins and minerals. All life function also require energy obtained from starch, lipid and protein. जो आपके लाइफ फंक्शन के लिए जो रिक्वायर होता है एनर्जी, वो किससे हमको मिलता है, स्टार्च से, लिपिड से, प्रोटीन से। अगर न्यूट्रिशन के चैप्टर में क्या होता है, मैंने पढ़ाया भी है कि अगर आपके पास कार्ब, आपको जब कार्बोहाइड्रेट या फिर प्रोटीन नहीं मिल रहा है तो हम मिनरल से भी क्या ले सकते हैं, हम एनर्जी ले सकते हैं, या फिर विटामिन से या फिर प्रोटीन से भी। ठीक है, तो ये सारे क्या होते हैं, एनर्जी के स्रोत हो सकते हैं। इसके बाद सीरियल ग्रेन्स, कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो दिखाया गया यहाँ पे। सीरियल ग्रेन्स, सीरियल ग्रेन्स में आप जितने भी सीरियल होते हैं उनके ग्रेन्स सभी आ जाएंगे इसमें।
धान, गेहूँ, मक्का, सभी चीज़ें आ जाएंगी। इसके बाद है प्रोटीन मिल्स। प्रोटीन मिल्स में जो दलीय होते हैं, दलीय वाले जितने भी आपके मील हैं वो सारे आ जाएंगे इसमें, जैसे चना, मटर, सभी चीज़ें आ जाएंगी जो जिनसे हमको या फिर एनिमल को प्रोटीन प्राप्त होता है। फैट एंड ऑयल्स, आपके जो खली हैं, जो खली होते हैं, बिनौले की खली, अलसी की खली, ये सभी क्या है, जितने भी जिनसे हम इसको पोल्ट्री को फैट और ऑयल मिलता है। आप इसको फीस भी खिलाओगे तो इसको फैट और ऑयल की ज़रूरत पूर्ण हो जाएगी। आगे है मिनरल एंड विटामिन्स। जहाँ तक कि आप लोग को बता दूं कि जो पोल्ट्री होते हैं या फिर जो आपके चिकन होते हैं वो घास भी खाते हैं। आप लोगों ने देखा नहीं होगा तो आप ध्यान दीजिएगा, वो घास भी खाते हैं। तो उनसे सब्जियों के थ्रू हम सब्जी भी उनको प्रोवाइड करते हैं। जैसे हमारे यहाँ बच गया है वो, तो हमको जब उनसे सब्जियों से मिनरल विटामिन्स मिल रहा है तो इनको क्यों नहीं मिलेगा। तो इन सारी चीज़ों से क्या मिलता है, इनको minerals and minerals and vitamins मिलता है। चलिए इसमें इतना ही है। Thank you.